दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज फटाफट जीके में हम देखने वाले हैं टॉप 33 क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में 100 परसेंट पूछे जाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, ये वीडियो आपकी रेगुलर आती है only top study YouTube channel पर रात में 9 बजे। आप चाहे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, इस वीडियो को रेगुलर फॉलो कर लीजिए, आपकी जीके बहुत ही ज़बरदस्त हो जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के अट्ठारह से लेकर के 1905 की अवधि को कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैं आशा करता हूं कि आप लोग इस क्वेश्चन को ज़रूर ट्राई करेंगे और आंसर कमेंट बॉक्स में बताने की कोशिश करेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, इस चरण को बोला जाता है उदारवादी चरण, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। आई होप कि आप सबने भी यही आंसर लगाया होगा। राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस वेद में बीमारियों का उपचार दिया गया है? और सेशन पसंद आए तो लाइक कर देना और अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर कर देना, ये छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से। दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? देखिए, बीमारियों का उपचार जो है वो बताया गया है अथर्ववेद में, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए राइट आंसर। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन आता है, एक नवंबर अट्ठारह को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र पढ़कर लॉर्ड कैनिंग ने कहाँ सुनाया था? बहुत ही फेमस सा क्वेश्चन है और अक्सर एग्जाम में देखने को मिलता है। प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, इलाहाबाद में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। ठीक है, सबने यही आंसर लगाया होगा। क्वेश्चन नंबर फोर आता है, पृथ्वी के स्थलीय क्षेत्र में भारत का हिस्सा लगभग कितना है? जल्दी से बताइए दोस्तों, इसका आंसर क्या रहेगा? देखिए, पृथ्वी के स्थलीय क्षेत्र में दोस्तों भारत का हिस्सा लगभग 2.4 प्रतिशत का है, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कवर करेंगे, बहुत ही मेहनत से मैं आप लोगों के लिए वीडियोस बना रहा हूँ, बस आप लोग देख लेना पूरी वीडियो को। अगला क्वेश्चन आता है, महासागर में ऊंची जल तरंगे कैसे होती है? <clears throat> बताइए भाई, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चंद्रमा से, यानी कि दोस्तों डी राइट आंसर हो जाएगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर। और देखिए, अब एक मास्टर PDF मैंने बनाई है आप लोगों के लिए, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें दोस्तों history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK पूछी जाती है, तो इस मास्टर PDF को पढ़ के चले जाना और कुछ भी एक्स्ट्रा मत पढ़ना, आपका 99% का स्कोर दोस्तों 100% हो जाएगा। ठीक है, ये मात्र 150 रुपीज़ की PDF है। अब देखिए, 150 रुपये आप लोग हर रोज़ फूंक देते होंगे कहीं पेट्रोल में, कहीं खाने पीने में, बट ये दोस्तों आपको मास्टर PDF मिल रही है डेढ़ सौ रुपये में। और इसे PDF को लेने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, या तो वहाँ से परचेज कर लीजिए या फिर आप हमें इस व्हाट्सअप नंबर पे एक मैसेज करना कि सर मास्टर PDF का लिंक भेज दीजिए, आपको मास्टर PDF का लिंक मिल जाएगा। छठा क्वेश्चन क्या कह रहा है, वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण से होता है? बताइए भाई मेरे प्यारे दोस्तों, वर्षा की बूंद गोल होके पृथ्वी पर आती है, है ना, तो इसका कारण है पृष्ठ तनाव के कारण, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा छठे क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सात आता है, जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता है तो, तो क्या होता है दोस्तों? देखिए, जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता है तो उसका भार घट जाता है। क्या होता है दोस्तों? उसका भार घट जाता है, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, पोंगल किस राज्य का त्योहार है? भाई ये भी पता होना चाहिए क्योंकि यहाँ से ये बहुत ही फेमस टॉपिक है, त्योहार हो गए, नृत्य हो गए, ये हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इन पर मैंने अलग से भी वीडियो बनाई है, अगर आप देखना चाहते हैं तो सर्च करिएगा मेरे प्यारे दोस्तों Only Topstudy, और जो भी आपको सर्च करना है जैसे कि त्यौहार सर्च करने हैं तो Only Topstudy त्यौहार या फेस्टिवल सर्च कर लेना, आपको वीडियो मिल जाएगी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तमिलनाडु, यानी कि दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम कब अधिनियमित किया गया था? तो देखिए जो सूचना का अधिकार है वो अधि-, अधिनियम कब बना था दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 2005 में, ठीक है, राइट आंसर इज सी. अगला क्वेश्चन आता है, मानव नेत्र की फोकस दूरी का बढ़ाना या बढ़ना या घटना नेत्र की कौन सी मांसपेशियों की सक्रियता से होता है? बताइए। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? सिलियरी मांसपेशियां, यानी कि राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ठीक है भाई। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि आ, पसीने का मुख्य उपयोग है। देखिए पसीने का मुख्य उपयोग होता है मेरे प्यारे दोस्तों शरीर के ताप नियंत्रण रखने में, है ना। तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, अगर किसी को नहीं पता था तो जरूर याद रखिएगा, राइट आंसर ऑप्शन ही हो जाएगा। देखिए आप समझ लीजिए कि Only Topstudy आप लोगों के लिए GK के खजाना है। अगर आप यहाँ पर रेगुलर बेसिस पर भी वीडियो देख लें तो आपकी सारी GK कंप्लीट हो जाएगी, या फिर आप प्लेलिस्ट उठा के देख लीजिए, प्लेलिस्ट के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आपकी तब भी सारी GK कंप्लीट हो जाएगी। आपका चाहे कोई भी एग्जाम है, एक्स वाई जेड कोई भी एग्जाम हो सकता है, SSC सीजीएल हो सकता है दोस्तों, Railway हो सकता है, या कोई स्टेट का एग्जाम हो सकता है, सब कवर हो जाएगा। बारहवें क्वेश्चन पे आ जाते हैं, निम्नलिखित में से किस शहर ने ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन तीन बार किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बता दीजिए। राइट आंसर दोस्तों रहेगा लंदन ने तीन बार किया है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, कार्बोरेटर का उपयोग होता है दोस्तों।
बिल्कुल सही है, पेट्रोल के साथ हवा को मिश्रित करना, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारतीय अर्थव्यवस्था का कौन सा क्षेत्र सकल राष्ट्रीय उत्पाद में सर्वाधिक योगदान करता है? बताइए। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा तृतीय क्षेत्र, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, कोबाल्ट सिक्सटी आमतौर पर विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है दोस्तों। तो यह क्या उत्सर्जित करता है, इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइएगा। राइट आंसर रहेगा दोस्तों गामा किरणें, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन है? देखिए लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष मेरे प्यारे दोस्तों कौन है? राइट आंसर रहेगा मीरा कुमार, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न दे, देशों का सही आरोही क्रम कौन सा है? तो देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर यहाँ पर मैं आरोही क्रम लगाता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों अर्जेंटीना, ठीक है, फिर भारत, फिर ऑस्ट्रेलिया, फिर ब्राज़ील, इस प्रकार से दोस्तों आपका ये सीक्वेंस आ जाएगा, यानी कि जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा वो सी हो जाएगा। ठीक है, अट्ठारहवां क्वेश्चन आता है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, मोनोजाइट बालू में निम्न में से कौन सा खनिज पाया जाता है दोस्तों? तो मोनोजाइट बालू में दोस्तों निम्न में से कौन सा खनिज पाया जाता है? तो राइट आंसर इज थोरियम, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर बीस आता है, निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ शोम्पेन जनजाति पाई जाती है? बताइए भाई, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? निकोबार द्वीप समूह में, यानी कि ऑप्शन दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। इक्कीसवां क्वेश्चन है, सभी मुख्य वायुमंडलीय घटनाएँ जैसे बादल, आंधी एवं वर्षा किस मंडल में घटती है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा क्षोभ मंडल, यानी कि right answer is option A. ये भी अच्छा क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आता है। अगला क्वेश्चन आता है, बारूद में मुख्य रूप से क्या शामिल होता है दोस्तों? बताइए। देखिए बारूद में मुख्य रूप से क्या शामिल होता है? तो पोटेशियम नाइट्रेट शामिल होता है, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से एक कथन असत्य है, बताइए।
तो देखिए यहाँ पर दोस्तों जो पहला ऑप्शन लिखा है, मैसूर राज्य का नया नाम तमिलनाडु रखा गया, तो यही गलत लिखा है। तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है भाई, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की उम्र क्या है? तो देखिए सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की जो रिटायरमेंट एज है वो होती है दोस्तों सिक्स ईयर और सिक्सटी फाइव ईयर, जो भी पहले हो जाए। तो अगर एज पूछा जा रहा है ऑप्शन में पैंसठ वर्ष दिया गया है तो राइट आंसर इज बी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, मिस्र के नील नदी पर निम्न में से कौन सा बाँध स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा आपका आसमान बाँध, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। छब्बीसवां क्वेश्चन है, भारत में 2011 जनगणना के अनुसार भारत में कुल कितने गाँव हैं? दोस्तों भारत में कुल कितने गाँव हैं, तो इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर रहेगा वो रहने वाला है six lakh forty nine thousand four hundred eighty one, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, नवीनतम जनगणना के अनुसार किस भारतीय राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो सबसे कम जनसंख्या घनत्व मेरे प्यारे दोस्तों जो रहेगा वो रहने वाला है अरुणाचल प्रदेश, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप निम्न में से कौन सा है? बताइए कौन सा द्वीप दोस्तों सबसे अधिक आबादी वाला द्वीप है? तो राइट आंसर इज सेलसेट द्वीप, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कोशिका अंगक को कोशिका की आत्मघाती थैली कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर इज लाइसोसोम, यानी कि ऑप्शन दोस्तों डी राइट आंसर हो जाएगा उनतीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन आता है, डेंगू बुखार में मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसकी कमी होती है? तो जब डेंगू बुखार होता है दोस्तों इसमें चांसेस यही रहते हैं कि प्लेटलेट्स गिर सकती हैं, तो right answer is option A हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, एवोगाद्रो संख्या का मान कितना होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा six point zero two two multiply ten की पावर ट्वेंटी थ्री, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा इकतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। बत्तीसवां क्वेश्चन है, भारत रत्न की आकृति कैसी होती है?
देखिए भारत रत्न की जो आकृति है मेरे प्यारे दोस्तों वो होती है पीपल के पत्ते जैसी, यानी कि राइट आंसर बी रहेगा बत्तीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। तैंतीसवां क्वेश्चन है, डायोप्टर निम्नलिखित में से किसकी एसआई इकाई है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? डायोप्टर निम्नलिखित में से किसकी एसआई इकाई है? तो राइट आंसर इज लेंस की क्षमता की, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर हो जाएगा। अब ये थे हमारे 33 क्वेश्चन आंसर्स। अब ये आपके लिए टेस्ट रहेगा भाई, पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? मैं आशा करता हूँ कि आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर 100% कवर करेंगे, क्योंकि इसी वीडियो में अभी हमने कवर किया था। अब 33 में से ईमानदारी के साथ बताइए कि आप लोगों ने कितने सही किए हैं। अगर आप Only Top Study का ये रेगुलर फटाफट GK की वीडियो देखते हैं तो प्यारे दोस्तों रेगुलर अपना स्कोर भी बताया करें, तभी मज़ा आएगा और तभी आपको पढ़ने का एक आ, मतलब पूरा मोटिव मिलेगा कि मैं हर रोज़ इस वीडियो को क्यों देखूं, कि मेरा स्कोर बढ़ रहा है, घट रहा है, क्या मज़ा आ रहा है, कितने क्वेश्चंस गलत होते हैं, कितने सही, तभी मज़ा आएगा। Only Top Study App को भी डाउनलोड कर लीजिएगा, यहाँ से फाइव स्टार की रेटिंग कर देंगे तो PDF मिल जाएगी। और बाकी जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों, इसके क्या कहने, क्या कहने इसके, आप मुझे इस व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर देना कि सर मास्टर PDF का लिंक भेज दीजिए। इस मास्टर PDF में आपको सब कुछ मैं दे दूंगा, हिस्ट्री दे दूंगा, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK। और प्राइस रखा है हमने दोस्तों मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ मात्र। दोस्तों अगर आप लोग एक दिन का अपना एक्सपेंसेस बचा लें तो ये PDF खरीद लोगे और इससे आपका सिलेक्शन भी हो सकता है, समझ रहे हो। और आप जो एक्सपेंसेस करते हो, खाने पे करते हो, जो भी अननेसेसरी करते हो, वो एक दिन बचाना है और ये PDF लेनी है। उसके बाद आपको इसको पढ़ना स्टार्ट करना है। जो पढ़ने वाले बच्चे होंगे एक से डेढ़ महीने में कंप्लीट कर लेंगे, जो थोड़ा कम पढ़ते होंगे वो दो महीने में कंप्लीट कर लेंगे। बट ये दो महीने से ज़्यादा टाइम लगेगी नहीं, क्योंकि ये वन लाइनर है दोस्तों, हिंदी में है, आप इजीली बहुत ही आसानी से इसको कवर कर लेंगे, ठीक है। तो ये पूरी डिटेल हो गई, आप लोग क्लासेस के टाइमिंग को नोट कर लीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। और वीडियो पसंद आए दोस्तों लाइक शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।